नमस्कार और स्वागत करता हूँ आप सबको बी एन क्लास में। तो इससे पहले वाला वीडियो में हमने डिस्कस किया कि कॉमन सॉल्ट से हम क्या-क्या केमिकल बना सकते थे, आ, sodium hydroxide and bleaching powder, washing soda and baking soda, ये सारा चीज़ हमने डिस्कस किया। तो यहाँ पे हम उसी से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और, और भी एक्स्ट्रा चीज़ भी डिस्कस करेंगे। तो पहले तो देते हैं क्वेश्चंस को। पहला क्वेश्चन आज का हम देखते हैं। पहला question, what is the common name of compound C A O C L two. जो कंपाउंड है C A O C L two, इस कंपाउंड का आ, आपको कॉमन नेम बताना है, ठीक है। इसको हमने डिस्कस किया था आ, कल के वीडियो में, अगर आपने नहीं देखा है तो उसको आप जाकर देख लीजिए। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है what is the common name of C A O C L two. C A O C L two का केमिकल नेम अगर हम बताते हैं तो ये है bleaching powder. Sorry, common name ही मैंने बता दिया, कॉमन नेम है ब्लीचिंग पाउडर और केमिकल नेम है उसका कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड। तो हमको क्या लिखना है यहाँ पे, दो नहीं कंफ्यूज करेंगे, यहाँ पे हमको कॉमन नेम लिखना है। कॉमन नेम हो है ब्लीचिंग पाउडर, इसका कॉमन नेम क्या है ब्लीचिंग पाउडर, मैं तो आंसर ही बता दिया है ना। कॉमन नेम है इसका ब्लीचिंग पाउडर और इसका केमिकल नेम है कैल्शियम ऑक्सीक्लोराइड, ठीक है। तो ये पहला क्वेश्चन था आज का कि what is the common name of compound C A O C L two. तो एग्जाम में इस टाइप के क्वेश्चंस को डायरेक्ट क्वेश्चन है, आपको दिमाग में होना चाहिए। अगर आपने गलत कर दिया तो वहाँ पे आपका वन मार्क्स जाने का चांसेस रहता है, तो उसको श्योर रहिए कि आंसर क्या होगा उसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास में, name the substance which on treatment with chlorine yield bleaching powder. Chlorine के साथ में अगर हम उसको ट्रीट करते हैं तो ब्लीचिंग पाउडर फॉर्म करता है। ब्लीचिंग पाउडर मतलब C A O C L two, calcium oxychloride form करता है। तो यहाँ पे बोला है उस कंपाउंड का नाम लिखिए। तो थोड़ा सा आप यहाँ पे हिंट ले सकते हैं कि जो आपका जो नेम था क्या है, ब्लीचिंग पाउडर का जो नेम था C A O C, C A O, C L two है ना, वो है सी ए ओ। तो पहला वाला क्या है, C A C A calcium. So यहाँ पे अगर एक बेस है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, उसी को अगर क्लोरीन के साथ में ट्रीट करते हैं तो हमको क्या मिलता है, ब्लीचिंग पाउडर मिलता है। कैसे, क्या आंसर होगा इसका, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का आंसर मतलब क्या हो जाएगा, C A bracket O H two, okay, C A bracket O H two. तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड इसका आंसर होगा, क्योंकि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड के साथ में क्लोरीन को अगर ट्रीट करते हैं तो हमको क्या मिलेगा, ब्लीचिंग पाउडर मिलेगा। तो इसको इस तरह का रिएक्शन होगा। So calcium hydroxide plus C L two, it will give the calcium oxychloride along with water. Water भी इसका बाय प्रोडक्ट निकलेगा और साथ में क्या निकलेगा, आ, आपको ब्लीचिंग पाउडर निकलेगा। तो ये था सेकंड क्वेश्चन। तो यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है कि जब भी कुछ केमिकल्स के बारे में पूछा जाएगा उसका प्रिपरेशन आपको पूछ सकता है, जैसे ब्लीचिंग पाउडर का प्रिपरेशन आपको पूछ सकता है, उसका यूज आपको पूछ सकता है, ठीक है। तो प्रिपरेशन एंड यूज उसको आपको याद रखना है, ठीक है। ये होगा सेकंड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन को हम देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन है हमारे पास में, name the sodium compound which is use for softening hard water.
ओके, हार्ड वाटर को सॉफ्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। आप सोच रहे होंगे कि हार्ड वाटर बहुत हार्ड होता है, नहीं, जब वाटर में कैल्शियम और मैग्नीशियम आयंस पाए जाते हैं तो उस वाटर को हम बोलते हैं हार्ड वाटर। उस वाटर में अगर आप कपड़ा धोएंगे भी तो साफ नहीं होगा, ठीक है। तो वहाँ पे उस वाटर में साबुन नहीं काम करेगा, आपका जो सोप है काम नहीं करेगा। Detergent somehow work, detergent work करता है लेकिन सोप वर्क नहीं करेगा। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछा है जो हार्ड वाटर है उसको सॉफ्ट बनाने के लिए कौन सा सोडियम कंपाउंड यूज किया जाता है, कौन सा सोडियम कंपाउंड यूज किया जाता है, उस कंपाउंड का नाम है washing soda. So washing soda अगर आपको फार्मूला पूछे तो मैं भी आप बता सकते होंगे वॉशिंग सोडा का फार्मूला क्या होता है, N A two C O three dot ten H two O. Okay, उसका क्या है फॉर्मूला है N A two C O three dot ten H two O है इसका क्या केमिकल फार्मूला। सो ये था थर्ड क्वेश्चन। उसके बाद हम फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे। फोर्थ नंबर क्वेश्चन का है what will happen if a solution of sodium hydrocarbon, sodium hydrocarbonate is heated. अगर सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट को हीट करेंगे तो क्या हो गया होगा। उसके साथ में क्वेश्चन पूछा है give the equation of the reaction involve. तो इस, इस, इक्वेशन में या इसमें कौन सा रिएक्शन होगा उसको रिएक्शन को भी लिखने के लिए बोला है। दैट मीन सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट को आप जब हीट करते हैं तो रिएक्शन क्या होगा, इक्वेशन क्या होगा, उसको भी लिखने के लिए बोला है। जैसे सोडियम, हाइड्रोकार्बोनेट को हम हीट करते हैं N A H C O three को, sodium hydro, hydrogen carbonate N A H C O three को हीट करते हैं तो क्या क्या फॉर्म करेगा, it form the sodium carbonate पहला product, water and carbon dioxide, ये तीन प्रोडक्ट फॉर्म करेगा। क्या क्या बोला, sodium carbonate, water and carbon dioxide, ये तीन चीज फॉर्म करेगा। ठीक है, इसको इक्वेशन कैसे लिखेंगे, अगर इक्वेशन पूछ रहा है तो इक्वेशन यहाँ पे है, okay, sodium hydrogen carbonate, okay, या फिर सोडियम हाइड्रोकार्बन भी बोलते हैं, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलते हैं। यहाँ पे आप नहीं कंफ्यूज करेंगे, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट भी बोलेंगे, सोडियम हाइड्रोकार्बोनेट भी बोलेंगे, तो इसको नहीं कंफ्यूज करेंगे। सोडियम हाइड्रोकार्बन के साथ में जब, इसको हीट कर दे रहे हैं, हीट कर दे रहे हैं तो क्या हुआ, सोडियम कार्बोनेट फॉर्म कर रहा है, ठीक है, वाटर फॉर्म कर रहा है and carbon dioxide gas form कर रहा है। तो ये पहले तो आपको ऊपर का स्टेटमेंट लिखना है, उसके बाद इक्वेशन को भी आपको लिखना है। तो इस टाइप से होता है क्वेश्चन नंबर, फोर हो गया। जैसे यहाँ पे फिर देखिए, जैसे यहाँ पे बेकिंग सोडा है N A H, N A H C O three, तो इसको आपको क्या है प्रिपरेशन, इसको याद रखिए, इसका प्रिपरेशन कैसे होता है, इसका यूज कहाँ कहाँ किया जाता है, ठीक है। तो ये आपको एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका यूज एंड द प्रिपरेशन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है write an equation to show the reaction between plaster of Paris and water. Plaster and Paris and water के साथ में क्या रिएक्शन होता है उसको लिखने के लिए बोला है, ठीक है। इसको हमने नहीं डिस्कस किया था पहले वाला वीडियो में, यहाँ पे मैं बात करता हूँ। प्लास्टर ऑफ पेरिस होता है जिसका फॉर्मूला होता है C A S O four dot half H two O, that means calcium sulphate hemihydrate, उसको बोलते हैं कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, ठीक है। तो ये, जब भी प्लास्टर ऑफ पेरिस या पीओपी जब होता है, इसको कैसे याद करेंगे, जब कभी बोन वगैरह फ्रैक्चर होता है तो क्या करता है, डॉक्टर के पास जाते हैं तो हमको डॉक्टर क्या करता है, यहाँ पे एक क्या करता है, लगा देता है, कुछ प्लास्टर लगा देता है, है ना, वाइट कलर का जो प्लास्टर होता है वो है पीओपी, प्लास्टर ऑफ पेरिस है, ठीक है। फ्रैक्चर बोन को सही करने के लिए वो यूज़ किया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस। और ये कैसे वर्क करता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो फॉर्मूला है, आ, मैंने बोला कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, तो इसको जब भी वाटर मॉलिक्यूल्स मिल जाता है तो ये जिप्सम में कन्वर्ट हो जाता है। किस में कन्वर्ट हो जाता है, वही चीज़ यहाँ पे लिखने के लिए बोला है। Write an equation to show the reaction between plaster of Paris and water. जब प्लास्टर एंड पेरिस और वाटर का रिएक्शन होता है so it convert into the gypsum. Okay, इस तरह का रिएक्शन होगा। यहाँ पे आप देखिए ये है C S O four dot half H two O, ये है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ये पूरा का पूरा प्लास्टर ऑफ पेरिस है। उसके साथ में one and half water molecules अगर देते हैं, ये one and half water molecules, then it convert in the calcium sulphate, the C A S O four dot two H two O, that means ये हो गया जिप्सन। जब, जब वो जो हार्ड सब्सटेंस बन जाता है वो है जिप्सन। तो पहले जो पाउडर फॉर्म में रहता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, जब बोलते हैं पाउडर फॉर्म में रहता है, इसको जब भी हम वाटर मॉलिक्यूल्स ऐड कर देते हैं, वाटर ऐड करते हैं, so it convert into the gypsum and it is that plaster of Paris is use in medical. Medical में यूज किया जाता है, बहुत सारा सीलिंग वगैरह में भी यूज किया जाता है प्लास्टर ऑफ पेरिस, ठीक है। तो यहाँ पे हमने पांच क्वेश्चंस को डिस्कस किया और यहाँ आप याद रखिए ये इक्वेशन जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस का इक्वेशन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है। इसका रिवर्स भी पूछा जा सकता है ना, जब इसको डिहाइड्रेट कर देंगे, दैट मीन्स आपको जिप्सन को अगर डिहाइड्रेट कर देंगे तो क्या हो जाएगा, इसका रिवर्स रिएक्शन लिखना है, दैट मीन्स उल्टा हो जाएगा, क्या, क्या बनेगा, plaster of Paris and water molecules होगा। तो ये था आज का वीडियो, हमने डिस्कस किया यहाँ पे। अगर आप मेरे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। सो वीडियो लंबा नहीं करता हूँ, आज के लिए इतना ही। Thank you for watching, God bless you.